संविधान के अनुच्छेद 103 के तहत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण की जो व्यवस्था की गई थी, इसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया है और आर्थिक आधार पर आपका 10% आरक्षण लागू रहेगा। और सुप्रीम कोर्ट के पाँच में से पाँच जजों में से तीन जजों ने इस पर सहमति जताई कि ये सही प्रावधान है और दो जजों ने इसके खिलाफ अपनी बयान दर्ज किए हैं। और आप लोगों के मन में ये सवाल आता रहता है कि पाँच क्यों लिए जाते हैं, तीन क्यों लिए जाते हैं, या सात क्यों लिए जाते हैं, ग्यारह क्यों लिए जाते हैं, विषम संख्या क्यों रखी जाती है। तो मान लीजिए कि अगर आप सोचिए कि चार होते, चार न्यायाधीश होते इस बेंच में, तो आप देखते हैं दो उसके पक्ष में हो जाते, दो उसके विपक्ष में हो जाते और मामला वहीं लटक जाता। पाँच इसीलिए रखे रखे जाते हैं कि कम से कम दो उसके पक्ष में रहेंगे तो तीन उसके विरोध में भी तो रहेंगे, तीन उसके पक्ष में रहेंगे तो दो उसके विरोध में भी तो रहेंगे। तो आज हम लोग आरक्षण पर एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। और एक ऐसा मुद्दा है, आरक्षण रिजर्वेशन एक ऐसा मुद्दा है जो आप देखते हैं कि हमेशा चर्चा में बना रहता है। और इस पर आप लोगों से हमेशा कहता हूँ कि बड़ा सोच समझ के बोला करिएगा आरक्षण पर। और आरक्षण का सीधा सा अर्थ अगर आप लोग याद रखें तो देखिए, आरक्षण का मतलब होता है कि जगह सुरक्षित होना। और आप देखते हैं कि ट्रेन में आप लोग आरक्षण क्या कर देते हैं, रिजर्वेशन कर लेते हैं, आरक्षित सीट कर लेते हैं। लेकिन संविधान का अनुच्छेद 46 कहता है कि राज्य सरकार के कमजोर वर्गों में शैक्षणिक और आर्थिक हितों, विशेषकर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष ध्यान रखा जाएगा। लेकिन अब आप देखते हैं कि ओबीसी यानी कि ओबीसी पिछड़ा वर्ग या सामान्य वर्ग के जो आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं उन्हें 10% की बात की जा रही है। ओबीसी के लिए ओबीसी के लिए 27% आरक्षण की बात की जाती है। कई राज्यों में आप देखिए 27% आरक्षण नहीं है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है सुप्रीम कोर्ट, संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है और 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में इसमें 34 न्यायाधीश देखने को मिलेंगे, एक आपका मुख्य न्यायाधीश है और 33 अन्य न्यायाधीश हैं। और इनके कार्यकाल की बात करें, सेवानिवृत्ति की उम्र की बात करें तो पैंसठ साल रखी गई है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए जो आरक्षण की बात हुई है, इसमें आप देखेंगे कि 9 जनवरी 2019 को, कब? 2019 को संसद द्वारा 103वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 पारित किया गया था। और जब आप लोग संसद कहते हैं ना, तो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति की बात होती है। और देखिए, जब कोई कानून लाना होता है तो राज्यसभा, लोकसभा में जब तक वो प्रस्ताव रहता है उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है, राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, वो कानून मिल बन जाता है। और यह अधिनियम आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों से संबंधित व्यक्तियों को 10% आरक्षण का प्रावधान करता है और सार्वजनिक सेवाओं में सीधी भर्ती और शैक्षणिक संस्थाओं में नामांकन के विषय में 10% आरक्षण की बात करता है। और आरक्षण का उद्देश्य क्या है? आरक्षण देने का उद्देश्य यही रहता है केंद्र और राज्य में शिक्षा के क्षेत्र में वो सह सरकारी नौकरियों और चुनाव कल्याणकारी योजनाओं में हर वर्ग की हिस्सेदारी सुनिश्चित हो सके, कोई पिछड़ा ना रहे, इसलिए आरक्षण दिया जाता है एक तरह से। अब आप देखिए, बहुत सारे लोग इसके पक्ष में होंगे आरक्षण के, बहुत से लोग इसके विरोध में रहते हैं। लेकिन अगर आप लोग जागरूक हैं, पढ़े लिखे हैं, तो बड़े न्यूट्रल होकर जवाब दिया करिएगा, ना तो इसके पक्ष पक्ष में बोला करिएगा कि एक तरफा इसका आप समर्थन करने लगे या एक तरफा विरोध करने लगे। और अधिकतर हमारे समाज में यही होता है कि आरक्षण की बात होती है तो बहुत सारे लोग इसके एक तरफा समर्थन में उमड़ पड़ते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इसकी एक तरह से पूरी तरह से निकार नकार देते हैं, बोलते हैं आरक्षण जैसी व्यवस्था ही नहीं होनी चाहिए। और इसको जो अभी व्यवस्था की गई है 103वें संविधान संशोधन के तहत आर्थिक रूप से आरक्षण देने की बात, तो आर्थिक रूप से पिछड़ा किसे माना जाएगा, ये भी तो कोई परिभाषा होनी चाहिए। तो इसमें आप देखेंगे आरक्षण आर्थिक रूप से पिछड़ा उसे माना जाएगा जिसके परिवार की आय 8 लाख रुपए सालाना से कम है। यानी कि कहने का मतलब है कि किसी परिवार की आय अगर 8 लाख रुपए से कम है साल में तो उसे आर्थिक रूप से पिछड़ा माना जाएगा। यह ओबीसी आरक्षण में लागू क्रीमी लेयर की सीमा है। क्रीमी लेयर अब क्या होता है, आप ओबीसी में भी तो देखते हैं, ओबीसी वर्ग में, पिछड़ा वर्ग में भी जो क्रीमी लेयर में आता है उसे आरक्षण नहीं मिलता है। आप लोगों ने फॉर्म भरा होगा, परीक्षा का अगर फॉर्म भरते हैं वहां लिखा आता है क्या आप क्रीमी लेयर की श्रेणी में आते हैं, और आप लोग एस करते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी जो परीक्षा फीस होती है वो बढ़कर सामान्य वर्ग के बराबर हो जाती है, और आप नो करते हैं तो कम फीस लगती है। तो देखिए, कहने का मतलब है कि दूध ले लीजिए और दूध को आप लोग उबालते हैं और आप देखते हैं कि क्रीम उसमें आ जाती है, क्रीम आ जाती है उसे हटा देते हैं, तो उसी को क्रीमी लेयर कह लीजिए, जो एक तरह से आर्थिक रूप से एक तरह से आप देखिए सशक्त हो चुके हैं, जिन्हें ऐसा लगता है कि अब आप देखिए कि उनकी आर्थिक स्थिति ठीक है, उन्हें आरक्षण की जरूरत नहीं है, उन्हें क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर की श्रेणी में रख देते हैं। यानी कि कहने का मतलब है जिसकी आय 8 लाख रुपए से अधिक है उसे क्रीमी लेयर की सीमा में रख देते हैं।
श्रेणी में। और जिनकी कृषि योग्य भूमि पाँच एकड़ से कम है, वो भी आर्थिक रूप से पिछड़े कहलाएँगे। आवासीय घर एक हज़ार वर्ग फुट से फीट से कम है, उन्हें भी आर्थिक रूप से पिछड़ापन कहा जाएगा। अधिसूचित नगरपालिका में सौ गज से कम का प्लॉट है, उन्हें भी आर्थिक रूप से पिछड़ा कहा जाएगा। गैर अधिसूचित नगरपालिका इलाके में आवासीय प्लॉट की सीमा 200 गज रखी गई है, तो ये भी आर्थिक रूप से पिछड़ेपन की श्रेणी में रहेगा। और जो 10 परसेंट आरक्षण की बात की जा रही ना, इन सभी लोगों को मिलेगा जो इस श्रेणी में शामिल होंगे। अभी फिलहाल जो अभी वर्तमान की बात करें, आरक्षण का की व्यवस्था क्या है अभी, अगर हम लोग वर्तमान में आरक्षण की व्यवस्था की बात करें तो आप देखते हैं कि मौजूदा कानून के तहत कुल उनचास दशमलव पाँच परसेंट आरक्षण की व्यवस्था की गई है। और आप देखते हैं कि कहते हैं कि 50 परसेंट से अधिक आरक्षण भी नहीं होना चाहिए। ये भी एक सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में बताया था, उस फैसले पर भी हम लोग बात करेंगे। इससे पहले भी कई लोग आरक्षण को लेकर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट अदालतों के दरवाजे खटखटा चुके हैं। तो इसमें उनचास दशमलव पाँच फीसदी आरक्षण में कौन-कौन शामिल है? अनुसूचित जाति, जिसे SC कहते हैं आप लोग, इन्हें पंद्रह परसेंट आरक्षण की बात की गई है। अनुसूचित जनजाति, जिसको सात दशमलव पाँच परसेंट आरक्षण की बात की गई है। और अन्य पिछड़ा वर्ग, जिसे आप लोग ओबीसी जानते हैं, ओबीसी, ओबीसी, इसे सत्ताईस फीसदी आरक्षण की बात की गई है। और जैसा कि आपको बताया कि ओबीसी जनसंख्या को अभी भी उनका आरक्षण सत्ताईस परसेंट कई राज्यों में नहीं मिलता है। ये आप देखिए आरक्षण और मंडल आयोग का क्या संबंध है, इसे भी देख लीजिए आप लोग। उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, केंद्र सरकार ने आरक्षण के मुद्दे पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बीपी मंडल की अध्यक्षता में छह सदस्यीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया था और इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट में 1980 में दी थी। और मंडल आयोग ने जातियों को आरक्षण के सूत्र में बांधने के लिए 1971 की जातिगत जनगणना को अपनी रिपोर्ट का आधार भी बनाया था। लेकिन आप देखते हैं कि अब जातिगत जनगणना नहीं होती है। कई राजनीतिक पार्टियाँ इसकी बात भी करती रहती हैं कि जाति आधारित जनगणना होना चाहिए, उनकी जनसंख्या का भी मालूम चलेगा, उन्हें आरक्षण की, उन्हें सुविधाओं देने की बात हुई, उन्हें योजनाएँ लागू करने की बेहतर व्यवस्था की जाएगी। जब आपको मालूम रहेगा कि आपके परिवार में इतने सदस्य हैं, हमारे देश में इतनी जनसंख्या ओबीसी की है, इतनी SC की, इतनी एसटी की, इतनी जनरल की कैटेगरी की है। अभी धर्म के आधार पर आप देखते हैं कि आपको जनगणना दिखाई देती है, लेकिन जाति के आधार पर जनगणना नहीं होती है। अंतिम बार आप देखिए 1931 में हुई थी, अभी मांग भी उठ रही है। इसमें 3743 जातियां समुदाय शामिल थे और जिन्हें ओबीसी का दर्जा देकर 27 फीसदी आरक्षण देने का सुझाव दिया था। और 13 अगस्त 1990 को आयोग की सिफारिशों के आधार पर पिछड़े वर्गों को सरकारी नौकरियों में 27 फीसदी आरक्षण देने की अधिसूचना जारी हुई थी।
तमाम विरोधों के बाद यह मामला भी सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और जहां अंत तक अंततः नौ न्यायाधीशों वाली संवैधानिक पीठ ने 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को कोर्ट ने मंडल आयोग की सिफारिशें सिफारिशों को लागू करने के फैसले फैसले को सही ठहराया था। इसके बाद केंद्र सरकार ने 8 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को केंद्र की नौकरियों में पिछड़े वर्ग को 27 फीसदी आरक्षण देने की सूचना जारी की थी। राज्य चाहे तो आप देखिए 27 परसेंट आरक्षण दे सकती हैं, लेकिन एक सीमा रखी गई है, 50 परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। लेकिन अब आप देखेंगे कि जिन राज्य में 27 परसेंट आरक्षण ओबीसी को मिला होगा और 10 परसेंट आरक्षण आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को मिलने लगेगा, आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं, तो आप देखेंगे वो तो हो जाएगा कितना, उनसठ पहुंच जाएगा, उनचास की जगह उनसठ दशमलव पाँच परसेंट हो जाएगा। लेकिन आप देख पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। संविधान संशोधन प्रस्ताव, ये आप देखिए एक सौ तीन बार संविधान संशोधन था जिसके तहत आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है ईडब्ल्यूएस है, उन्हें आरक्षण दिया गया। दो हज़ार उन्नीस में पारित हुआ था, एक सौ तीन बार, जरूर याद रखिएगा आप लोग। अब आप देखिए संविधान का अनुच्छेद पंद्रह और सोलह क्या करता है और इसमें कहाँ संशोधन की बात की गई है, क्या कह रहा है। अनुच्छेद पंद्रह सभी नागरिकों को समानता का अधिकार देता है, लेकिन अब आप देखिए कि आरक्षण की व्यवस्था होगी तो समान नागरिकता में भेदभाव भी तो होगा। महिलाओं के लिए आप देखिए विशेष स्थिति रखी जाएगी, आरक्षण रखा जाएगा, या एससी वर्ग के लिए, एसटी वर्ग के लिए, ओबीसी वर्ग के लिए, या आप देखिए ईडब्ल्यूएस के लिए, तो यहाँ भेदभाव होना शुरू हो जाएगा। और हम लोग क्या करते हैं कि अनुच्छेद पंद्रह का केवल हवाला देते हैं। अरे भाई पंद्रह का नहीं देना है, आप लोग उसके और अंदर घुसिए। अनुच्छेद पंद्रह एक को पढ़िए आप लोग, ये क्या कह रहा है, राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी भी आधार पर कोई अंतर नहीं करेगा। देखिए धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी आधार पर कोई परि, कोई अंतर नहीं करेगा, कोई भेदभाव नहीं करेगा राज्य, सबको बराबर समझेगा। लेकिन अनुच्छेद पंद्रह चार को पढ़िए, अनुच्छेद पंद्रह पांच को पढ़िए, ये कहता है कि सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों या अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए विशेष उपबंध की व्यवस्था की गई है। यही आप देखिए प्रॉब्लम है। और अनुच्छेद पंद्रह चार और अनुच्छेद पंद्रह पाँच को लोग पढ़ना भूल जाते हैं और लोग केवल अनुच्छेद पंद्रह का उदाहरण दे देते हैं कि अनुच्छेद पंद्रह, आर्टिकल पंद्रह कहता है कि सभी नागरिकों को समानता का अधिकार मिला हुआ है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन देखिए अनुच्छेद पंद्रह चार और अनुच्छेद पंद्रह पाँच क्या कह रहा है, जो सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से, सामाजिक और शिक्षा की दृष्टि से पिछड़े वर्ग हैं, या फिर अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति है, उन्हें विशेष उपबंध किया जाएगा। आप देखिए, अभी भी आप लोग सुनते रहते हैं अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति को घोड़े पे नहीं चढ़ने दिया जाता है शादी में, तरह तरह के उनसे भेदभाव किए जाते हैं, महिलाओं के साथ भी तरह तरह के भेदभाव रहते हैं। तो उनके भेदभाव को एक तरह से खत्म हो सके, वो भी मुख्य धारा में जुड़ सके, इसके लिए ये व्यवस्था की गई है। लेकिन यहाँ कहीं भी आर्थिक शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है, ये भी आप लोगों को ध्यान देना होगा। संविधान के अनुच्छेद पंद्रह चार पंद्रह पांच में आर्थिक रूप से आरक्षण नहीं मिला है, ये केवल सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग, अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए आरक्षण की बात कही गई है। पहली बार आप देखिए आर्थिक रूप से आरक्षण देने की बात हो रही है संविधान के अनुच्छेद तीन, एक सौ तीन के तहत, और इसलिए सवर्णों को आरक्षण देने के लिए सरकार को इस अनुच्छेद में आर्थिक रूप से कमजोर शब्द जोड़ने के लिए संविधान संशोधन की जरूरत पड़ रही है। अनुच्छेद सोलह क्या कहता है? सरकारी नौकरियों और सेवाओं में समान अवसर प्रदान करने की बात करता है, यानी कि सरकारी नौकरी में सबके लिए समान अवसर रहेंगे, वो किसी भी वर्ग का हो। लेकिन लेकिन ये लेकिन बहुत फर्क महत्व रखता है। सोलह चार और सोलह चार का और सोलह चार खा और अनुच्छेद सोलह पांच में राज्य को राज्य चाहे तो अधिकार है कि वह पिछड़े वर्ग ना, पिछड़े हुए नागरिकों को किन्हीं वर्गों को सरकारी नौकरी में आरक्षण दे सकता है। और यह भी आर्थिक शब्द का जिक्र नहीं किया गया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसलिए सरकार को गरीब सवर्णों को आरक्षण देने के लिए संविधान की इन अनु, दो अनुच्छेदों में भी संशोधन करना पड़ा। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट में कई बार जा चुका है ये मामला आरक्षण का। अब देखिए दस परसेंट जो सवर्णों को सामान्य वर्ग के जो पिछड़े हुए लोग हैं उन्हें जैसे ही व्यवस्था की गई थी, तो ये भी सुप्रीम कोर्ट कई लोग पहुंच चुके हैं, उन्होंने भी रेट लगाई। तो सुप्रीम कोर्ट में कई बार जा चुका है आरक्षण का मामला। और आरक्षण के मामले की अगर आप बात करें तो सबसे पहले इस केस को याद रखिएगा, श्रीमती चंपकम उन्नीस सौ इक्यावन की बात है। उन्नीस सौ इक्कीस में मद्रास प्रेसिडेंसी ने एक जातिगत सरकारी आज्ञापत्र जारी किया और जिसमें गैर ब्राह्मणों के लिए चवालीस फीसदी, ब्राह्मणों के लिए सोलह फीसदी, मुसलमानों के लिए सोलह फीसदी और एंग्लो इंडियन ईसाइयों के लिए सोलह फीसद और अनुसूचित जातियों के लिए आठ फीसद आरक्षण दिया था। और इस आदेश को उन्नीस सौ इक्यावन में चुनौती दी गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने इसे असंवैधानिक घोषित कर दिया था। लेकिन आज जो फैसला आया इसे संवैधानिक घोषित किया गया है, तो याद रखिएगा। फिर आता है एम आर बालाजी उन्नीस सौ तिरसठ। और अगर आप लोग UPSC की तैयारी करें, स्टेट PCS की तैयारी करें, तो इस तरह के आप देखिए मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस पूछ लेता है, निबंध भी पूछ लेता है।
तो एम आर बालाजी उन्नीस में आता है। उन्नीस के इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी कि पिछड़े वर्ग का वर्गीकरण करना असंवैधानिक है और कोई विशेष वर्ग पिछड़ा वर्ग है या नहीं है, इसके निर्धारण के लिए व्यक्ति की जाति ही एकमात्र कसौटी नहीं हो सकती है। इसके निर्धारण के लिए आर्थिक दशा, निर्धनता, पेशा और निवास स्थान आदि का भी ध्यान देना चाहिए। एक इस केस में कहा गया एम आर बालाजी, जो उन्नीस में आया था। फिर आप देखेंगे टी देवदासन आता है, ये उन्नीस में। इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस में बालाजी बनाम मैसूर राज्य मामले में सरकार के एक आदेश को जरूरत से ज्यादा मानते हुए खारिज कर दिया। इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए अड़सठ फीसदी आरक्षण का प्रावधान किया गया था सरकार की तरफ से। और सर्वोच्च न्यायालय ने व्यवस्था दी कि कुल आरक्षण की सीमा 50 परसेंट फीसदी से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस केस को भी याद रखिएगा, जिसमें कहा गया है कि आरक्षण दीजिए आप, लेकिन 50 परसेंट से अधिक आरक्षण नहीं होना चाहिए। टी देवदासन उन्नीस के केस में हमारे सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट अदालत ने ये बात कही थी। फिर आप देखेंगे इंदिरा साहनी आता है और एक केस बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप लोगों को इसके बारे में भी याद रखना चाहिए। ये क्या कहता है? ये उन्नीस सौ बानवे में आया था। आरक्षण के मुद्दे पर इस मामले में दिए गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मील का पत्थर माना जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में केंद्रीय सरकारी नौकरियों में अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आर, अलग से आरक्षण लागू करने की को सही ठहराया। और इस मामले में पहली बार यह व्यवस्था की गई कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए प्रमोशन में रिजर्वेशन अनुमन्य नहीं होगा। और संसद ने इस पर विचार किया और संविधान में सतहत्तरवां संशोधन किया। और इस संशोधन में यह प्रावधान किया गया कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार को यह अधिकार है कि वह प्रमोशन में भी आरक्षण दे सकती है। प्रमोशन कहने का मतलब है कि आप नीचे के पद पर हैं, आपको ऊंचे पहुंचा देना, इसी की बात हो रही है। लेकिन यह मामला फिर सुप्रीम कोर्ट चला गया और तब न्यायालय ने यह व्यवस्था दी कि आरक्षण दिया जा सकता है, लेकिन वरिष्ठता नहीं मिलेगी। और इसके बाद पचासीवां संविधान संशोधन हुआ और इसमें कहा गया है कि परिणामी ज्येष्ठता भी दी जाएगी। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 11 जजों वाली संवैधानिक पीठ ने संविधान के अनुच्छेद सोलह चार, कितने? सोलह चार के तहत अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए सरकारी सेवाओं में पदोन्नति में आरक्षण को सही नहीं माना और यह आदेश दिया कि इन वर्गों को पदोन्नति में आरक्षण केवल अगले पांच वर्ष वर्ष तक ही जस का तस रखा जाए। ये आप देखिए किसमें, इंदिरा साहनी मामले उन्नीस सौ बानवे में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था। इसको जरूर याद रखिए, इससे कई बार आप देखते हैं प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेता है, कई बार आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में क्वेश्चंस आ जाता है और आप निबंध लिख रहे होते हैं, आंसर लिख रहे होते हैं, वहाँ भी आप लोग इसका उपयोग कर सकते हैं। एक आप देखेंगे एम नागराज 2006 का मामला है।
और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सतहत्तरवें व पचासीवें संविधान संशोधन को सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों द्वारा चुनौती दी गई थी और न्यायालय ने अपने निर्णय में संवैधानिक संशोधन को तो सही माना था, लेकिन साथ ही यह भी कहा था कि सरकार अनुसूचित जाति या जनजाति के कर्मियों को पदोन्नति में आरक्षण देना चाहती है तो इसके लिए उसे इन वर्गों के पिछड़ेपन, राजकीय सेवाओं में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व और सरकार के काम की दक्षता पर प्रभाव के संबंध में आंकड़े जुटाकर आधार तैयार करना होगा। अगर इन वर्गों की आप देखें कि वहाँ प्रतिनिधित्व कम है तो सरकार दे सकती है। सर, राज्य सरकार और केंद्र सरकार को अगर प्रमोशन में आरक्षण देना है तो तीन बातों का ध्यान रखना होगा। कौन कौन सी बातें? इन वर्गों के लोगों में आज भी पिछड़ापन है या नहीं है, और इस वर्ग के लोगों को का सेवाओं में सक्रिय प्रतिनिधित्व है या नहीं है। यदि अनुसूचित जाति और जनजाति के अधिकारियों और कर्मचारियों को प्रमोशन में आरक्षण दिया जाता है तो यह भी देखना होगा कि प्रशासन पर प्रतिकूल प्रभाव तो नहीं पड़ रहा है। अगर सही प्रभाव पड़ रहा है तो ठीक है, अगर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है तो यह भी चिंता रखी जाएगी। और आर्थिक रूप से कमजोर अगड़ी जातियों को सरकारी सेवाओं में आरक्षण देने का मुद्दा कोई नया नहीं था, ये पहले से भी आप देखिए चला आ रहा है। और जब ये दिया गया तो आप लोगों को मालूम होगा किसी ने इसका विरोध नहीं किया था, किसी भी राजनीतिक पार्टी ने इसका विरोध नहीं किया था, क्योंकि सामान्य वर्ग के लोगों को कोई भी पार्टी नाराज भी नहीं करना चाहती थी, सबने इसका स्वागत किया था। तो उसी की बात हो रही है। लेकिन कई लोग आप देखिए, राजनीतिक पार्टियां तो नहीं जाएंगी सुप्रीम कोर्ट ना हाई कोर्ट, लेकिन आप देखिए कई पार्टी लोग इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी और उसी में आप देखिए कि सहमति जताई। अब संवैधानिक एक तरह से वैध है ये। और आप देखिए इन्होंने क्या कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने की बेंच ने कहा है, तीन लोग इसके पक्ष में रहे कि संविधान के मौलिक ढांचे के खिलाफ नहीं है, 103 बार संविधान संशोधन इस वैध है। क्या है? वैध है। तो ये भी आप लोग। और जस्टिस बेला त्रिवेदी ने भी इस फैसले पर सहमति जताई। उन्होंने कहा है कि मैं जस्टिस महेश्वरी के निष्कर्ष से सहमत हूँ और S C S T O B C को पछले से पहले से आरक्षण मिला है, उसे सामान्य वर्ग, वर्ग के साथ शामिल नहीं किया जा सकता है। और संविधान निर्माताओं ने आरक्षण सीमित समय के लिए रखने की बात कही थी, लेकिन 75 साल बाद भी ये जारी है। और देखिए जस्टिस रविंद्रन भट्ट ने इस पर असहमति जताई और आर्थिक आधार पर आरक्षण देते हुए जस्टिस रविंद्र भट्ट भट्ट ने असहमति जताई है। और रविंद्र भट्ट ने कहा है कि आबादी का एक बड़ा हिस्सा ओबीसी, ओबीसी और एससी एसटी का है, उसमें बहुत से लोग गरीब हैं और इसलिए 103वां संविधान संशोधन गलत है। और जस्टिस ने इस रविंद्र भट्ट ने 50% से ऊपर आरक्षण देने को भी गलत माना है। ठीक है, और उन्होंने कहा है कि अनुच्छेद पंद्रह छः और सोलह छः रद्द होनी चाहिए जो संशोधन हुए 103वें संविधान संशोधन के तहत। और चीफ जस्टिस ललित ने भी आर्थिक आधार पर आरक्षण का विरोध किया है, जो मुख्य न्यायाधीश हैं। उन्होंने कहा है कि मैं जस्टिस रविंद्र भट्ट के फैसले से सहमत हूँ, यानी सुप्रीम कोर्ट ने 3-2 से के बहुमत से ईडब्ल्यूएस आरक्षण को बरकरार रखा है।
तो ये आप लोगों को बता चुका हूँ कि 103वां संविधान संशोधन 2019 में हुआ था और 2019 में ये लागू भी हो गया था। लेकिन तमिलनाडु की एक पार्टी है, सत्तारूढ़ पार्टी है डीएमके, इसने याचिकाकर्ताओं ने इसे संविधान के खिलाफ बताते हुए अदालत में चुनौती भी दी थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें आप देखिए जस्टिस यू यू ललित थे, justice Dinesh Maheshwari, justice Ravindra Bhat, justice Bela M Trivedi और जस्टिस जे बी पारदीवाला इस संविधान की पीठ में शामिल थे। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जो याचिका करते याचिका करता था उसने दलील दी थी कि आरक्षण का मकसद सामाजिक भेदभाव झेलने वाले वर्ग का उत्थान था। अगर गरीबी आधार है तो उसमें S C, S T, O B C को भी जगह मिले। और ews quota के खिलाफ दलील देते हुए कहा गया था कि ये पचास फीसदी आरक्षण की सीमा का उल्लंघन है। वहीं सरकार का अगर आप पक्ष, पक्ष देखें तो दूसरी तरफ सरकार की ओर से कहा गया था कि ईडब्ल्यूएस तबके को समानता का दर्जा दिलाने के लिए ये व्यवस्था जरूरी है। और केंद्र सरकार की ओर से कहा गया कि इस व्यवस्था से आरक्षण पर किसी दूसरे वर्ग को नुकसान नहीं है और साथ ही पचास प्रतिशत की जो सीमा कही जा रही है वो कोई संवैधानिक व्यवस्था नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ले आया गया और तो ऐसा नहीं है कि इसके परे जाकर आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। ये हमारी सरकार का एक तरह से पक्ष है। तो मुझे लगता है आरक्षण के बारे में काफ़ी चर्चा हो गई और एक सामान्य जानकारी के लिए आप लोग जरूर याद रखिएगा। और जब 103वां संविधान संशोधन हुआ, क्या हुआ, संविधान संशोधन हुआ 2003 में, 2019 में 103वां संविधान संशोधन, तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। पंद्रह छः और सोलह छः जोड़ा गया था और इसी को रद्द करने के लिए लोग गए हुए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी मान्यता दे दी है तो आरक्षण मिलता रहेगा। ठीक है, आपके देखिए कोई सुझाव हुआ करें, सवाल हुआ करें तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। ठीक है।